हेलो भाई लोग स्वागत एक नहीं विडियो में तो गाईज आप सबने सुना रहेगा मिलका सिंग जो है उनका भी डेथ हो गया है नाइंटीवन यर्स एज में नाइंटीवन साल के थे वो इंडिया के मतलब फास्टेस रणर थे और उनके पर पिच्छर भी बन चुकी है भ बहुत सारा नुकसान हो गया है हमारे इंडिया को खास कर गए बड़े-बड़े सेलिविर्टीव सूपस्टास यह सब दूर चले गए है इर्फान खान हो गया बहुत ही बेस्ट एक्टर था उसके बाद सुषान सिंग राजपूर यंग टैलेंट वो भी उसका भी साइड नियूस हो गया रिशी गपूर वो भी बहुत ही बैतरी एक्टर दे उसके बाद भी मिलका सिंग लेजेंड गरम मसाला जो जिनोंने बनाया है मसाला इंडिया में जो भी मसाले बनते है वो भी नहीं रहे है प्लस बहुत सारे और नीज एक नीज रिपोटर का भी सुना था मैंने तो ऐसे बहुत सारे साइड नीज पर साइड नीज आते रहे हैं यह सब यह कोरोना के वज़े से हुआ है क्या हुआ करोना आ गया तो सब के मन में मतले यह मतलब तवड़ा अलग, Mahaul अलग सा बनगया लोग घरसे बाहर नहीं कल रहे हैं काम नहीं कल रहे हैं, कम बाहर जाते हैं तो फ्रेश हो जाधा आदमी भर थे बैट बैट कि दिमा काम करना बंद कर देता है तो उसके वजे से बहुत सारे लोग डिप्रेशन में चले जा देखेज। उसके वजे से ये सब ओसी नीज defender हमें शुनने को मिलती है तो कोरॉना के वजे से बहुत सारा जो है नुकसान हो गया इंडिया को और पूरे वर्ड को पूरे वर्ड में भी आपने सुने रहे हैं बहुत सारे लोग जो है वो हमें छोड़ के चले गए तो यह बहुत ही sad news है guys so please corona जल से जल खतम हो जाए और corona के वैसे जो हमें यह sad news मिल रही है वो नहीं मिले आगे जाके लोग खुश रहे फिर से जैसा था वैसा शुरू हो जाया है लोग companies खुल जाये malls, status, public places सब आम हो जाया तो अच्छा रहे है मतलब लोग भी healthy रहे गे स्वस्थ रहे गे और मतलब जो है अपना नॉर्मल लाइफ जीएंगे तो वही message में बोलना जाता था कि कोरोना के वाइसे बहुत सारा नुकसान हो गया है लोगों की health अच्छी नहीं रही है तो please guys corona को जल से जल खतम कीजिए क्यों कोरोना बहुत ही लोगों को डिप्रेशन में डालता है लोग या स्काम भी नहीं मिलता है लोगों so please corona का वैक्सीन लीजिए और कोरोना का टाइम खतम होगे लोग अभी बोर होगे कोरोना से लोगों को कोरोना अभी लोगों को सुन रहा भी नहीं है आज के वीडियो के लिए अगर आपको पसंद आये तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंड कीजिए बाय बाय टाटा को को कै पाइम ग्याटाओ पतम होगा है